हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Solanki, सरदार वल्लभ भाई पटेल खेतीबाड़ी से। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि इकाई पाँच हमने ख़त्म कर ली है और आज हम आगे बढ़ेंगे इकाई छः की ओर, जिसका नाम है तूफानों की ओर, और जिनके कवि है शिव मंगल सिंह और उनको उपनाम दिया गया है सुमन। जैसे कि हम इस काव्य के दौरान हमें क्या कहना चाहते हैं कवि, तो हम ये कह सकते हैं कि तूफानों को, तूफानों की ओर यानी कि तूफान का सामना करने के लिए कवि हमें कहना चाहते हैं। हमारे जीवन में संघर्षमय होता है। हमारा जीवन कैसा होता है? संघर्षमय, यानी कई कठिनाइयाँ हमारे जीवन में आती रहती है, उससे हमें घबराना नहीं चाहिए, उसका हमें सामना करना चाहिए। पूरे आत्मविश्वास और साहस के साथ उसका सामना करना है, यही हमें इस काव्य में कवि कहना चाहते हैं। और इस काव्य के दौरान संसार रूपी जो सागर है उसमें हमें जीवन जीने के लिए जीवन की जो नाव है उसको पार लगाने का एक उपाय दिखाया गया है। देखिए तो हम देखते हैं कि उनका जन्म 5 अगस्त 1915 को ग्राम जगरपुर, जिला उन्नाव, उत्तर प्रदेश में हुआ था। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में एम ए पी एच डी की अनेक अध्ययन संस्थाओं, विश्वविद्यालयों तथा हिंदी संस्था में उच्चतम पदों पर कार्य किया है और कई देशों की यात्रा भी उन्होंने की है। उन्नीस सौ चौहत्तर में मिट्टी की बारात साहित्य अकादमी तथा और तथा उन्नीस सौ तिरानवे में भारत भारतीय पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया है। उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से उनको सम्मानित किया गया है। किस लिए? तो हिल्लोल, जीवन के गान, युग का मोल, प्रलय सूजन, विश्व बदलता ही गया, विंध्य हिमालय, मिट्टी की बारात, वाणी की व्यथा, कटे अंगूठों की बंधन वारे, उद्यम विकास, सॉरी उद्यम और विकास, प्रकृति के पुरुष कालिदास। इस काव्य के दौरान शिव मंगल सिंह सुमन ने हमें यह सदा संघर्षमय रहकर रहने के लिए लक्ष्य की ओर बढ़ने की प्रेरणा दी है। यानी कि संघर्षमय यानी मेहनत करने के बाद भी हमें लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना चाहिए, यह सलाह दी गई है। जिस तरह आग में रहकर सोना निखरता है, यानी आपको पता ही होगा कि आग में रहकर सोना निखरता है यानी अधिक चमकता है, उसी तरह हमारे जीवन में कई बाधाएं हमें जीने के लिए नई राह दिखाती है तथा आगे बढ़ने के लिए हमें क्या करती है, मजबूत करती है, हमें प्रेरणा देती है कि हमें आगे बढ़ना कैसा चाहिए। इस कविता में धैर्य, गतिशीलता, साहस, संघर्षरत जैसे मूल्य का उजागर किया गया है। देखिए तो हम देखते देखते हैं कि इस काव्य में कवि हमें क्या कहना चाहते हैं। तो यहाँ पर पहली पंक्ति में आप देख सकते हैं कि तूफानों की ओर घुमा दो, यानी जहाँ से तूफ़ान आ रहा है। हे नाविक, तुम तूफानों का सामना करने के लिए अपनी पतवार, तूफानों की ओर घुमा दो, नाविक नीच पतवार। क्या कहते हैं कवि कि हे नाविक, तुम अपनी जो पतवार है उस तूफानों की ओर घुमा दो। पतवार यानी पतवार किसे कि नाव चलाने के लिए जो तिकोनी लकड़ी होती है, यानी चप्पू हम भी कह सकते हैं, अपने गुजराती में हले सुकई है, उसकी ओर घुमा दो। नाविक यानी नाव चलाने वाला, निज यानी अपनी पतवार यानी लकड़ी, उसकी ओर घुमा दो। क्यों? क्योंकि उसका सामना करना है। आज सिंधु यानी समुद्र ने विष उगला है, उसका सामना करना यानी आज हम समुद्र के सामने उसकी ओर घुमा दो। नाविक निज पतवार यानी अपनी जो पतवार है उसके सामने घुमा दो। आज हम समुद्र को दिखाएँगे कि सिंधु यानी समुद्र ने क्या उगला है, विष उगला है। क्यों उगला है? कि लहरों का यौवन मचला है। देखिए कि तुम उसकी ओर दिशा में मोड़ दो। आज समुद्र ने जहर उगल दिया है, कठिन परिस्थितियाँ पैदा हो चुकी है, लहरों में भी उमड़ कर तुम्हारी नाव को निगलना चाहती है। आज लहरों का यौवन मचला है, यानी यौवन यानी जैसे कि हम सारे एक प्रकार से कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पानी का यौवन कहा गया है कि उसका यौवन मचला है, यानी बहुत ही उमड़ रही है वो पानी की लहरें, और तुम्हारी नाव को, संसार रूपी नाव को क्या करना चाहती है, निगल जाना चाहती है। फिर भी परवाह नहीं है। आज हृदय में यानी हृदय में, आज हृदय में, किनके हृदय में, कवि के मन में और सिंधु में साथ उठा है ज्वार। देखिए आज हृदय में यानी कवि के मन में और सिंधु यानी समुद्र में साथ उठा है ज्वार। ज्वार यानी क्या, समुद्र में उठने वाला बढ़ता पानी यानी तूफान समुद्र में, और यहाँ पर कवि के मन में। तो यहाँ पर यह कहना चाहते हैं कि लहरों के भी, सॉरी, उधर समुद्र में ज्वार उठाए तो कवि के हृदय में भी भावों का ज्वार, भावनाओं का ज्वार उमड़ पड़ा है। तो तुम तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार, दोनों की ओर से, दोनों कोई भी पीछे हटने वाला नहीं है आज। नाविक, सॉरी, नाविक भी नहीं और समुद्र भी पीछे हटने वाला नहीं है। कवि यह कहना चाहिए तुम पीछे मत हटो, आगे ही आगे बढ़ते जाओ। देखिए दूसरे, दूसरी काव्य पंक्ति में क्या कहना चाहिए, लहरों के स्वर में कुछ तो बोलो, कवि क्या कहना चाहता है कि लहरों के स्वर में, यानी लहर, यानी पानी की जो लहर होती है, उसके स्वर में, यानी स्वर यानी उसके साथ के जैसे लहरों का स्वर ऊँचा होता हो रहा है, जैसे जैसे आंधी तूफ़ान बढ़ा उसका स्वर कैसे हो रहा है, ऊँचा, उसके स्वर में कुछ तो बोलो तो आज असीम सॉरी और उसका ज़ोर बढ़ रहा है। वैसे ही तुम भी तैयार होकर, जैसे कि वैसे ही तुम भी जैसे वह तैयार हो चुके हैं, वैसे तुम भी इस अगन में साहस तोलो, यानी उसका सामना करो। किस प्रकार? कि वैसे ही तुम भी तैयार होकर आंधियों के सामने उठ जाओ और स्वयं आजमा कर देखो कि तुमने कितनी हिम्मत है। तोलो यानी तुम्हारे तुम्हारे अंदर कितनी हिम्मत है जो लहरों का सामना कर सके। कभी कभी मिलता है जीवन में, कभी फिर भी क्या कहते हैं कि कभी कभी मिलता है। देखिए बहुत ही है कि जीवन में तूफानों का प्यार कभी कभी ही मिलता है। तूफानों का प्यार जीवन में जो भाग्यशाली होता है उसको ही कठिनाई का जो सामना करता है, कठिनाइयों का जो सामना करते हैं उसे ही भाग्य में, उसे भाग्यशाली कहते हैं। वही लोग कठिनाइयों का सामना करते हैं और वही कहते हैं कि तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। देखिए हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हम आगे देखते हैं कि अ, यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने, मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। यह असीम, यहाँ पर कवि क्या कहना चाहते हैं हमें कि यह समुद्र और वह तूफान आज असीम यानी सीमाहीन, असीम यानी सीमाहीन जिसकी कोई सीमा नहीं होती, दिखाई देते हैं जिसकी कोई सीमा नहीं। यह असीम निज सीमा जाने सागर को भी यह पहचान ले, यानी इसका सामना शायद ही कोई कर सके, लेकिन मनुष्य कब, सॉरी सागर भी यह पहचाने। मिट्टी के पुतले मानव, यहाँ पर मनुष्य को मिट्टी के पुतले, आप समझते हैं कि एक बार आदमी मर चुका तो मिट्टी में मिल जाता है, यह कहा जाता है कि लेकिन मनुष्य सब कुछ कर सकता है, यह उनको पता है कि हे नाविक तुम अपनी नाव लेकर चलो और सागर को भी बता दो कि मानव मिट्टी का पुतला, यानी मिट्टी के पुतले मानव ने कभी ना मानी हार, यानी कि मानव जो है मिट्टी का पुतला है, फिर भी फिर भी वह सागर को भी बता दो कि मानव मिट्टी का पुतला है, पर समुद्र के सामने कभी हार नहीं मानेगा। और तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। इस काव्य पंक्ति के द्वारा कवि हमें यह कहना चाहता कि यह समुद्र और वह तूफान आज भी असीम दिखाई देते हैं, यानी बहुत ही बढ़िया, इसका सामना शायद ही कोई कर सके, लेकिन मनुष्य सब कुछ कर सकता है। यह बात रखना कि है नाविक तुम अपनी नाव लेकर चलो और सागर को भी बता दो कि मानव मिट्टी का, मानव क्या है, मिट्टी का पुतला है, लेकिन समुद्र के सामने हार नहीं मानेगा। मनुष्य ने कहीं भी अपनी हार नहीं मानी है। और आगे बढ़ेंगे कि तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। तूफानों का सामना के लिए उसके सामने अपनी नाव जो है, क्या है, आगे बढ़ा दो। देखिए अगली पंक्ति में क्या कहना चाहता है कवि कि सागर की अपनी क्षमता है, पर माझी की भी कब थकाता है। सागर की अपनी क्षमता यानी क्या होती है, शक्ति होती है, लेकिन माझी यानी माझी यहाँ पर किसको कहा गया है, नाविक को कहा गया है कि वह कब थकता है। जब तक सांसों में स्पंदन, स्पंदन यानी चेतना, धड़कन, हमारे अंदर जो हम चेतना है, स्पंदन है यानी धड़कन, उसका साथ नहीं रुकता है, उसके ही बल पर कर डाले सातों सात समुंदर पार। इस काव्य पंक्ति के द्वारा हमें कवि यह कहना चाहते हैं कि समुद्र के पास अपनी एक लहरों की क्या होती है, क्षमता यानी शक्ति होती है। सागर की अपनी क्षमता यानी शक्ति होती है, पर माझी भी कब थकता है, पर माझी यानी नाविक भी, नाविक के पास भी हिम्मत है, आत्मविश्वास है, वह थकता नहीं जानता। जब तक सांसों में स्पंदन, कि जब तक नाविक की सांसों में चल रही है तब तक वह अपनी नाव को आगे बढ़ाते ही जाएगा, उसका हाथ नहीं रुकता। जब तक उसके सांसों में सांस है तब तक उसका हाथ नहीं रुकेगा। तो इससे ही बल पर वह डालेगा सातों समुद्र पार। यानी कि हे नाविक, तुमने अपनी हिम्मत पर और ताकत से सारे सॉरी ताकत से सारे सात समुद्र पार कर डाले हैं। अपनी नाव के साथ इसी प्रकार आगे बढ़ते ही रहो कि तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार, के तुम आगे ही बढ़ते जाओ। तुमने इसी हिम्मत और ताकत से तुमने सातों समुद्र को पार कर दिया डाला है, इसलिए तुम्हें आगे बढ़ना ही चाहिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी इकाई छः खत्म हो चुकी और आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर जो लिखा गया है शब्दार्थ, और शब्दार्थ में देखिए नाविक यानी नाव चलाने वाला, मल्ला माझी जिसको भी कहते हैं मल्ला, जो नाव चलाता है उसे, निज यानी अपना, पतवार यानी नाव चलाने वाली लकड़ी यानी चप्पू, ज्वार यानी तूफान, समुद्र में पानी का बढ़ना, अंगन यानी आंधी, असीम यानी सीमाहीन, जिसकी कोई सीमा ना हो वह समूह, शब्द समूह के लिए एक शब्द, जिसकी कोई सीमा नहीं है वह असीम, क्षमता यानी शक्ति, योग्यता, स्पंदन यानी धड़कन, चेतना भी कह सकते, बल पर सहारे, देखिए यह सब उसके समानार्थी शब्द हुए। और आज आगे बढ़ेंगे और देखिए, अभ्यास में हम देखेंगे कि शुद्ध उच्चारण कीजिए। शुद्ध उच्चारण यानी कैसे उसको उच्चारण किया जाता है। तो यहाँ पर पहला है तूफान, यानी जो आंधी तूफान आते हैं यहाँ पर उसको संबोधित किया। सिंधु, जैसे कि हम समुद्र को यहाँ पर संबोधित किया सिंधु। यौवन, यौवन यानी शरीर भी कह सकते हैं, हृदय, हृदय, अंगन, आंधी, जैसे हम उसका उच्चारण कर सकते हैं। नाम यहाँ पर अलग है, इसका उच्चारण अलग होता है। मिट्टी, स्पंदन। आगे बढ़ेंगे कि तूफानों की ओर इस काव्य का समूहगान कीजिए। आपको घर में बैठे दो बार इसका समूहगान करना है। और आगे बढ़ेंगे प्रश्न तीन की ओर, तो प्रश्नों के मौखिक उत्तर दीजिए। मौखिक उत्तर देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको समझाना चाहता हूँ कि तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार, ऐसा कवि ने क्यों कहा है? क्यों कहा है आपको पता है? देखिए मैं कहता हूँ कि तूफान कठिनाइयों का प्रतीक है, है कि नहीं? कठिनाइयों से घबराकर भागना कायरता है। कठिनाइयों का डटकर क्या करना चाहिए हमें? सामना करना चाहिए। वही में उसमें हमारी क्या है? बहादुरी है। जीवन में भी आने वाली कठिनाइयों को मनुष्य को बहुत तरीके से सिखाता है और उसका सामना हमें करना चाहिए। वह प्रेरणा हमें यहाँ पर कवि के द्वारा हमें मिली है। दूसरा यहाँ पर कहा गया है कि सागर भी तो यह पहचाने। देखिए कि सागर भी तो यह पहचाने, मैं क्या पहचानने की बात कही गई है। सागर भी तो यह पहचाने कि मैं क्या पहचानने की बात कही गई है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि सागर यह कहना चाहते हैं, और सागर भी तो यह पहचाने कि मैं क्या पहचानने की बात कर की गई है। तो सागर भी यह पहचाने कि इस वाक्य में मनुष्य ने साहस और शक्ति की भी बात की गई है। कवि कहना चाहते हैं कि ऐसी कोई कठिनाई नहीं है जिसका हल मनुष्य के पास नहीं है। देखिए तीसरा प्रश्न, समस्या आने पर हमें क्या करना चाहिए? यहाँ पर कवि क्या कहना चाहते हैं कि समस्या आने पर हमें क्या करना चाहिए? तो समस्या आने पर हमें भयभीत नहीं होकर शांति और धीरज के साथ उसका समस्या का उचित उपाय योजना चाहिए, यानी उसका उचित क्या होता है योजना वो खोजना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। इस अंगन में साहस तो तोलो का काव्य का अर्थ क्या है, यानी इस पंक्ति का अर्थ क्या है कि इस अंगन में, यानी इस अंगन यानी इस आंधी तूफान में साहस तोलो का मतलब है तुम्हारे साहस की परीक्षा का समय है। ऐसे कठिन समय में मनुष्य को अपने आप को परखने का मौका मिलता है। और आगे बढ़ेंगे हम।
देखिए, हम स्वाध्याय की ओर चलते हैं कि प्रश्न एक, प्रश्न के उत्तर दीजिए। प्रश्न पहला, कवि ने मनुष्य की किस विशेषता की ओर इशारा किया है? तो हम ये कह सकते हैं किस विशेषता की ओर? तो कवि शिव मंगल सिंह सुमन कहते हैं कि मनुष्य सब कुछ कर सकता है, उसने कभी हार नहीं मानी, वह थकना नहीं जानता। जब तक उसके सांसों में सांस, तब तक वह आगे ही बढ़ता चला जाएगा। मनुष्य के सांस की सीमा और तब तक वह आगे ही बढ़ता जाएगा। उसकी सांस की सीमा जब तक है, वह उसके अंदर आत्मविश्वास है, तब तक वह आगे ही बढ़ता चला जाएगा। अदम्य साहस और अद्भुत आत्मविश्वास के बल पर वह ही अपना सात समुद्र पार कर सकता है। इस प्रकार प्रस्तुत कविता में कवि ने मनुष्य के अपार साहस और अथक शक्ति को गजब से आत्मविश्वास की ओर इशारा किया गया है। जैसे कि दूसरा हम देख सकते हैं कि ज्वार कहाँ कहाँ उठा है। देखिए तो ज्वार कहाँ कहाँ उठा है, किन किन के सामने? दूसरा प्रश्न यह है कि ज्वार कहाँ कहाँ उठा है, तो आपको पता ही है। तो ज्वार एक और समुद्र के ओर ज्वार उठा है और दूसरी ओर कवि के हृदय में उनका भावों का ज्वार उठा है। इस प्रकार समुद्र और कवि के हृदय में इन दोनों स्थानों का ज्वार उठा है। और आगे बढ़ेंगे हम। तीसरा प्रश्न यहाँ पर है कि समुद्र ने कैसा रूप धारण किया है। तो कैसा रूप धारण किया है कि कवि नाविक से कहता है कि तुम तूफानों से मत घबराओ, तुम उसका सामना करने के लिए अपनी पतवार उसकी दिशा में मोड़ दो। तुम आंधियों का सामना करने के लिए खड़े हो जाओ, देखो कि तुम कितनी ताकत है तुम्हारे में। तुम असीम सागर को बता दो कि तुम मानव मिट्टी का पुतला होने पर भी तूफानों का सागर, सॉरी, तूफानों की, तूफानों के सागर के सामने कभी हार नहीं मान सकता। अपना साहस दिखाने के लिए ऐसे मौके बड़े बा, बड़े भाग्य से मिलता है, इसलिए आज तुम तूफानों का सामना लड़ने का अवसर मत गवाओ और उसका सामना करो। देखिए इकाई, सॉरी, प्रश्न चार, कवि ने मनुष्य को मिट्टी का पुतला क्यों कहा है? क्यों कहा है? हैं? कवि ने मनुष्य को क्या कहा है? मिट्टी का पुतला क्यों कहा है? तो मनुष्य धरती पर जन्म लेता है, है कि नहीं? वह मिट्टी में खेल कूद कर बड़ा होता है, खेल खेल कर खड़ा होता है, यानी बड़ा होता है। मिट्टी के उत्पन्न होने वाला पदार्थ से वही मनुष्य का पालन पोषण होता है। मिट्टी उसकी माँ है, मनुष्य के मर जाने पर उसका शरीर मिट्टी में ही क्या हो जाता है? मिल जाता है। इस प्रकार मनुष्य अपने जीवन में लेकर मृत्यु तक मिट्टी से जुड़ा रहता है, यानी मिट्टी का ऋणी रहता है। मिट्टी से मनुष्य की इसी अभिन्न अभिन्नता के कारण कवि ने मनुष्य को मिट्टी का क्या कहा है? पुतला कहा गया है। और लास्ट में देखते हैं पांचवा प्रश्न, माझी का हाथ कब तक नहीं रुकता है? माझी का हाथ कब तक नहीं रुकता है? तो देख सकते हैं कि माझी का हाथ तब तक नहीं रुकता कि जब तक कि जब तक समुद्र अगर शक्तिशाली है, मिट्टी का पुतला माझी भी कम नहीं है, उसमें अद्भुत साहस और अनोखी शक्ति है, इसलिए वह कभी थकता नहीं है। जब तक उसके शरीर में प्राण है तब तक उसकी सांसों में चेतना है, तब तक वह रुकने का नाम नहीं लेता। वह संघर्ष का सॉरी वह संघर्ष करना ही छोड़ता। वह प्रकार माझी अपने अंतिम सांस तक कार्य करता, यानी वह कार्य करता रहता है। देखिए यहाँ पर हमारी इकाई छः खत्म होती है। Thank you very much. अगर कोई आपको दिक्कत हो तो आप हमें फ़ोन कर सकते, सॉरी मैं मैसेज कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।